Hello friends, welcome back to the channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम नॉर्थ ईस्ट के बेहद खूबसूरत हिल स्टेशन शिलांग के बारे में जानेंगे। शिलांग भारत के नॉर्थ ईस्ट का one of the best tourist place है और जो मेघालय की कैपिटल भी है। तो इस वीडियो में हम शिलांग के बारे में कंप्लीट टूर इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं, जैसे शिलांग पहुंचने के क्या क्या ऑप्शंस हैं, शिलांग के टॉप टूरिस्ट स्पॉट्स कौन कौन से हैं जहां आप घूम सकते हैं, शिलांग में कहां ठहरें और जानेंगे खाने पीने से लेकर शिलांग घूमने के सबसे अच्छे समय के बारे में। तो अगर आप नॉर्थ ईस्ट या इसके आसपास की जगहों पर ट्रेवल करने जा रहे हैं तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। वीडियो में शिलांग को लेकर आपको सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए travel tracker YouTube channel को और नोटिफिकेशन का बेल आइकन का बटन भी दबाएं। दोस्तों, शिलांग नॉर्थ ईस्ट इंडिया के मेघालय राज्य में स्थित है और इसे नॉर्थ ईस्ट इंडिया का स्कॉटलैंड भी कहा जाता है। शिलांग अपनी natural beauty, waterfalls, beautiful gardens, heavy rains और गुफाओं के लिए मोस्ट फेमस है। मेघालय के एक तरफ आसाम और दूसरी तरफ बांग्लादेश पड़ता है। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं शिलांग घूमने के सबसे अच्छे समय के बारे में। तो शिलांग घूमने का सबसे अच्छा समय जून से अक्टूबर होता है, क्योंकि इस दौरान यहाँ का मौसम सुहावना होता है। मानसून के टाइम यहाँ की ब्यूटी अपने चरम पर होती है, क्योंकि इस दौरान यहाँ अनगिनत वाटरफॉल्स अपने पूरे फ्लो में होते हैं और यहाँ की सभी झीलें भी और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाती हैं। वह सभी जगह नेचुरल ग्रीनरी से भरी होती हैं। आप जानते हैं कि शिलांग तक कैसे पहुँचे? तो शिलांग के सबसे नज़दीक जो मेन शहर है वो है गुवाहाटी, इसलिए आपको गुवाहाटी पहले पहुंचना है। उसके बाद आगे की शिलांग तक की जर्नी आप अलग अलग माध्यमों से पूरा कर सकते हैं। शिलांग आप कार, बस, ट्रेन और एरोप्लेन सभी प्रकार से पहुंच सकते हैं। यहाँ हम सबसे पहले बात करते हैं बाई ट्रेन। शिलांग का सबसे नज़दीकी railway station Guwahati railway station है और यह स्टेशन इंडिया के सभी मेन शहरों से ट्रेन द्वारा वेल कनेक्टेड है। गुवाहाटी से शिलांग की दूरी लगभग सौ किलोमीटर है, जिसको आप बस, शेयर टैक्सी या प्राइवेट टैक्सी द्वारा तीन घंटों में पहाड़ी व्यूज़ को एंजॉय करते हुए पूरा कर सकते हैं। बात करें बस के किराए की, तो साधारण बस में आपको एक सौ अस्सी रुपये से लेकर ढाई सौ रुपये की टिकट मिलेगी। वहीं लग्जरी या एसी बस में आपको पाँच सौ रुपये से लेकर आठ सौ रुपये तक में एक व्यक्ति की टिकट मिलेगी और शेयर टैक्सी भी पाँच सौ रुपये में आपको शिलांग तक के लिए मिल जाएगी। वहीं प्राइवेट टैक्सी के किराया आपको पच्चीस सौ से लेकर तीन हज़ार रुपये तक देखने को मिलेगा। बात करें हवाई जहाज़ द्वारा शिलांग पहुंचने की, तो शिलांग का निकटतम मेन एयरपोर्ट गुवाहाटी में है। यहाँ से शिलांग की दूरी लगभग एक सौ पंद्रह किलोमीटर है, जिसको आप बस, शेयर टैक्सी या प्राइवेट टैक्सी द्वारा व्यूज़ को एंजॉय करते हुए पूरा कर सकते हैं। बात करें कार या अपने पर्सनल व्हीकल से, तो दिल्ली से शिलांग की दूरी लगभग दो हज़ार पाँच किलोमीटर है, जो बहुत ज़्यादा है। इसलिए शिलांग से पाँच सौ सात सौ किलोमीटर से ज़्यादा दूर से आने वाले लोगों के लिए बेहतर ऑप्शन ट्रेन या फ्लाइट ही होगा।
दोस्तों, शिलोंग पहुंचने के बाद यहां ठहरने के लिए आप शिलोंग के सिटी सेंटर कहे जाने वाले पुलिस बाजार में होटल ले सकते हैं। पुलिस बाजार शिलोंग का मेन सेंटर है, जहां आप ठहरने के लिए होटल, खाने पीने के लिए रेस्टोरेंट, घूमने के लिए टैक्सी और लोकल शॉपिंग मार्केट को एक्सप्लोर कर सकते हैं। पुलिस बाजार में आपको एवरेज होटल दो हज़ार रुपये से लेकर लग्जरी होटल सात से आठ हज़ार रुपये में देखने को मिलेंगे। और सस्ते होटल्स के लिए आप पुलिस बाजार से एक या दो किलोमीटर दूर हटकर रूम्स ले सकते हैं, जहां आपको कम कीमत में रूम्स मिल जाएंगे। अब बात करते हैं शिलोंग में घूमने की, तो आप यहां पुलिस बाजार से सभी टूरिस्ट प्लेसेस को विजिट करने के लिए टैक्सी बुक कर सकते हैं, जो आपको पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये में मिल जाएगी। अब जानते हैं शिलोंग में आप कहां कहां घूम सकते हैं। तो आप अपना पहला दिन शिलोंग के लोकल प्लेसेस को घूमने के लिए रख सकते हैं और उसके बाद बाकी बचे प्लेसेस को घूमने जा सकते हैं। तो आइए जानते हैं शिलोंग में आप क्या क्या कवर कर सकते हैं। Number one, Don Bosco museum. Don Bosco museum Shillong के मेन सेंटर पुलिस बाजार से लगभग साढ़े तीन किलोमीटर की दूरी पर है। इस म्यूजियम में नॉर्थ ईस्ट इंडिया की संस्कृति और परंपराओं को बहुत अच्छे से दर्शाया गया है। यह सेवन स्टोरी म्यूजियम है और इसका सबसे आकर्षक पॉइंट इसके रूफटॉप पर इसका स्काई वॉक है। यहाँ से शिलोंग के खूबसूरत नज़ारों को देखा जा सकता है। Number two, air force museum. Air force museum में इंडियन एयरफोर्स और वॉर से जुड़ी हिस्टोरिकल चीज़ें रखी गई हैं, जैसे fighter planes, rockets, missiles, air force uniform व मेडल और अवार्ड्स। इन सभी चीज़ों के अलावा आप हमारे देश के लिए वॉर में शामिल होने वाले हमारे वीर शहीद सैनिकों की प्रदर्शित की गई महान कहानियां भी पढ़ और देख सकते हैं। दोस्तों, अगर देश के शहीदों की बात हो तो हम शहीद भगत सिंह को कैसे भूल सकते हैं। यहाँ मैं आपको शहीद भगत सिंह की एक ऑडियो बुक रिकमेंड करना चाहूँगा। इसमें आप शहीद भगत सिंह के जीवन की कई छोटी बड़ी घटनाओं के बारे में जान सकते हैं, जिनको आप सुन सकते हैं KUKUFM पर। KUKUFM इंडिया का one of the leading audio book platform है, जहां आप ऐसी ढेरों बायोग्राफीज और मोटिवेशनल ऑडियो बुक सहित कई अलग अलग कैटेगरीज में ऑडियो बुक सुन सकते हैं, वो भी अपनी पसंद की लैंग्वेज में। वैसे इन ढेर सारी ऑडियो बुक्स की साल भर की cost three ninety nine rupees है, लेकिन अगर आप हमारा T T R fifty coupon code use करते हो तो आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट के साथ साल भर के लिए ये सब्सक्रिप्शन केवल वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में मिल जाएगा। लेकिन यह ऑफर वैलिड है केवल पहले दो सौ पचास यूजर्स के लिए। तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप KUKUFM app download करो और सुनो अपनी पसंद की ऑडियो बुक, वो भी अपनी पसंद की ही लैंग्वेज में। Number three, Shillong peak point. Shillong peak point main city से बारह किलोमीटर की दूरी पर स्थित शिलोंग की सबसे ऊंची माउंटेन चोटी है, जहां से पूरे शिलोंग और मेघालय सहित बांग्लादेश के कुछ भाग का खूबसूरत नज़ारा देख सकते हैं। यह शहर का एक ऐसा टूरिस्ट स्पॉट है जहां शिलोंग घूमने आए लगभग सभी टूरिस्ट आते हैं।
Number four, Elephant Falls. Elephant Falls Shillong से सिर्फ बारह किलोमीटर दूर स्थित एक बेहद खूबसूरत वाटरफॉल है। यहाँ तीन अलग अलग वाटरफॉल्स हैं जो पेड़ पौधों और ग्रीन से घिरे हुए हैं। चट्टानों से गिरती क्रिस्टल साफ पानी की आवाज़ टूरिस्टों को काफ़ी अट्रैक्ट करती है। एलिफेंट फॉल्स शिलोंग में घूमने के लिए सबसे अच्छी जगहों में से एक है। यह राज्य में सबसे अधिक देखे जाने वाले झरनों में से एक है। Number five, Umiam Lake. Umiam Lake Shillong से पंद्रह किलोमीटर की दूरी पर स्थित मैन मेड लेक है। घने जंगलों और ईस्ट की पहाड़ियों से घिरी उमियम लेक शिलोंग में घूमने के लिए सबसे खूबसूरत जगहों में से एक है। अपनी नेचुरल ब्यूटी के साथ साथ उमियम झील एडवेंचर वाटर स्पोर्ट्स जैसे एडवेंचरस एक्टिविटीज़ के लिए फेमस है और शिलोंग के पर्यटन स्थलों में मेन टूरिस्ट स्पॉट है। Number six, Lady Hydari Park. Shillong के लाबन क्षेत्र में स्थित फेमस लेडी हैदरी पार्क है। यह पार्क बेहद खूबसूरत तो है ही, साथ ही यहाँ एक छोटी सी लेक भी मौजूद है। लेडी हैदरी पार्क घूमने के अलावा फोटोग्राफी के साथ साथ बोटिंग जैसी फन एक्टिविटीज़ के लिए भी जाना जाता है तथा इस विशाल पार्क में एक सुंदर मिनी चिड़ियाघर भी मौजूद है। Number seven, Ward's Lake. Ward's Lake यह हरे भरे बगीचों से घिरी हुई एक आर्टिफिशियल झील है। शिलोंग में पिकनिक मनाने, पैडल बोटिंग के लिए, डांसिंग फाउंटेन शो देखने या झील के किनारे स्थित कैफेटेरिया में आराम करने के लिए वार्ड्स लेक एक बेहतरीन जगह है। दोस्तों, शिलोंग में इन सभी टूरिस्ट प्लेसेस के अलावा भी अनगिनत वाटरफॉल्स, ब्यूटीफुल लेक्स, ऐतिहासिक गुफाएं, हरे भरे गार्डन्स व चर्च आदि और भी बहुत से टूरिस्ट प्लेसेस हैं जहां आप घूमने के लिए जा सकते हैं। दोस्तों, रही बात शिलोंग में खाने पीने की, तो नॉर्थ ईस्ट इंडिया का फेमस हिल स्टेशन होने के नाते आपको यहां लोकल खाना तो मिल ही जाएगा, साथ ही हर प्रकार का खाना भी आपको यहां टेस्ट करने के लिए मिल जाएगा। तो दोस्तों, ये थी शिलोंग के बारे में पूरी जानकारी। इसके अलावा आपका शिलोंग ट्रिप को लेकर कोई भी क्वेश्चन या क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी करें।